सो हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो पिछले दो दिन से पीपीआर्स नहीं आ रही थी क्योंकि वीकेंड चल रहा था, लेकिन कल रात को पीपीआर्स आई हैं। तो बिना देरी के शुरू करते हैं। पहली ppr जुलाई की ppr है, ट्वेंटी थर्ड जुलाई को लॉन्च करी थी फाइल, ट्वेंटी फोर जुलाई को biometric collection letter and thirty अगस्त को कॉरस्पॉन्डेंस लेटर एंड थर्टी को ही आई same day original passport request. अभी तक भी अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दो, एक सेकंड लगेगा। सो, अब चलते हैं नेक्स्ट टाइमलाइन की तरफ। जनवरी इनटेक के लिए इन्होंने अप्लाई करा था थर्ड अगस्त को। मेडिकल इनका हुआ था सेवनटीन जुलाई को। अपडेट हुआ एग्जैक्ट एक मंथ के बाद सेवनटीन अगस्त को। बायोमेट्रिक ट्वेंटी सिक्स अगस्त, बीवीएल आया ट्वेंटी एट अगस्त एंड दो दिन के बाद थर्टी अगस्त को आई passport request. कॉलेज आप देख सकते हो Seneca college Ontario. Next timeline is five June को फाइल लॉन्च करी थी, सिक्स जून को बायोमेट्रिक कलेक्शन लेटर, थर्टी अगस्त को कॉरेस्पॉन्डेंस लेटर आया एंड थर्टी को ही आई ओरिजिनल passport request. अगस्त की फ्रेश फाइल है, आप देख सकते हो सेवन अगस्त को फाइल लॉन्च करी थी, एट अगस्त को बायोमेट्रिक कलेक्शन लेटर, फिर बीस दिन के बाद ट्वेंटी सेवन अगस्त को कॉरेस्पॉन्डेंस लेटर एंड तीन दिन के बाद इनको थर्टी अगस्त को आ गई original passport request. Next timeline is second June को इन्होंने अपनी फाइल लॉन्च करी, नेक्स्ट डे थर्ड जून को बायोमेट्रिक कलेक्शन लेटर, ट्वेंटी नाइन अगस्त को BVL correspondence letter and twenty nine अगस्त को ही ओरिजिनल passport request. ये वाली टाइमलाइन सीडीआई कॉलेज की ppr है, आपको मैंने ये कम्युनिटी पोस्ट में भी डालकर दिखाई थी, अगर किसी ने नहीं देखी तो देख लो। इलेवन अगस्त को फाइल लॉन्च करी थी, बारह अगस्त को बायोमेट्रिक कलेक्शन लेटर, थर्टी सितंबर को अदर रिक्वेस्ट लेटर आया था थर्ड जून ट्वेंटी ट्वेंटी वन एंड ट्वेंटी नाइन अगस्त को कॉरेस्पॉन्डेंस लेटर एंड ट्वेंटी नाइन अगस्त को इनको आई थी ओरिजिनल passport request. तो अगस्त की पीपीआर्स अभी डेली आ रही हैं, ग्यारह बारह अगस्त तक वो पहुंच चुके हैं। होपफुली अगले पाँच छः दिन में अगस्त ख़त्म हो जाएगा, फिर सितंबर और अक्टूबर के रिजल्ट आने स्टार्ट हो जाएंगे। नेक्स्ट टाइमलाइन इज़ चार जून को फाइल लॉन्च करी, फाइव जून को बायोमेट्रिक कलेक्शन लेटर, ट्वेंटी नाइन अगस्त को कॉरेस्पॉन्डेंस लेटर एंड ट्वेंटी नाइन अगस्त को ही original passport request. Hello everyone, my name is Jenisha. I applied on thirty April, biometric twenty four June, Lambton college. I got my refusal today. इसमें आप देख सकते हो फाइल लॉन्च करी फर्स्ट जून को, अपफ्रंट मेडिकल बारह मई, बायोमेट्रिक थर्टी जून, मेडिकल अपडेट हुआ थर्टीन अगस्त, rejection yesterday non S D S, yesterday मतलब थर्टी अगस्त। I just got my ppr this morning. आप देख सकते हो ट्वेंटी नाइन मई को इन्होंने फाइल लॉन्च करी, ट्वेंटी थर्ड जून को बायोमेट्रिक अपडेट हुए एंड बीस दिन के बाद थर्टीन अगस्त को मेडिकल अपडेट हुआ एंड फाइनली ट्वेंटी नाइन अगस्त को ppr and correspondence letter same day.
इसमें आप देख सकते हो प्लस टू करी इन्होंने अपनी 2017 में 91 परसेंट मार्क्स हैं इनके DBA course 7.5 overall band है सिक्स ईच है। 10 अगस्त 2020 को फ़ाइल लॉन्च करी 28 सितंबर को एआईपी एंड 8 अगस्त को मेडिकल अपडेट 28 अगस्त को बीवीएल एंड 29 अगस्त को रिफ्यूज़ल। तो ये क्यूबेक की ppr है, बस इनका कॉलेज कौन सा था इसके बारे में कोई अपडेट नहीं है। So this one is also a Quebec timeline. आप देख सकते हो non S D S file है, कोर्स है business administration and commerce. File lodge करी थी इन्होंने 10 अगस्त 2020 में, biometric twenty first January, document request third June, result इनका देख सकते हो 30 अगस्त को आया refusal. Non S D S file है, 26 मई को फाइल लॉन्च करी थी, biometric 24 June, B V L 27 August, P P R उसके तीन दिन के बाद 30 अगस्त। एस डी एस कैटेगरी की फ़ाइल है, फाइल लॉन्च करी थी 6 अगस्त को, मेडिकल अपडेट हुआ 24 अगस्त को, बायोमेट्रिक दो दिन के बाद 26 अगस्त, अपडेट हो गए सेम डे। एंड देख सकते हो बायोमेट्रिक के नेक्स्ट डे इनको आ गया बी वी एल 27 अगस्त को एंड उसके तीन दिन के बाद ppr आ गई 30 अगस्त को। इसमें देख सकते हो 21 जुलाई को फाइल लॉन्च करी, 29 जुलाई को मेडिकल अपडेट, थर्ड अगस्त को बायोमेट्रिक एंड अपडेट हुआ 20 दिन के बाद 24 अगस्त को। रिव्यू स्टार्ट हो चुका था 9 अगस्त से, बीवीएल आया 28 अगस्त, ppr आई 30 अगस्त। तो देख सकते हो कि बायोमेट्रिक होने के 20 दिन बाद अपडेट हुए हैं। तो पैनिक मत हुआ करो अगर आपके बायोमेट्रिक जल्दी अपडेट नहीं होते। ज़रूरी नहीं है कि जिस दिन आपने बायोमेट्रिक करवाए उसी दिन अपडेट हो, कई बार टाइम भी लग जाता है। एंड अगर आपके बायोमेट्रिक अभी तक नहीं हुए हैं तो मेरे चैनल पर एक प्लेलिस्ट है ऑल अबाउट canada करके, उसमें मैंने बायोमेट्रिक के बारे में अच्छे से समझाया है कि कौन-कौन सी चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है। उस वीडियो को एक बार ज़रूर देख लेना टाइम निकाल के, उससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी। Finally I received my ppr after two refusal. देख सकते हो रीअप्लाई करा इन्होंने 8 जुलाई को, medical and review 15 July, BVL and ppr I 30 अगस्त को। प्रोफाइल देख सकते हो 6.5 overall, not less than 6, twelfth 2020 में पास आउट करी 65% से। कॉलेज है इनका Saint Clair Windsor campus, course है computer system technician networking. Next timeline is first application apply on 26 May, biometric 22 June, BVL 6 July, rejection next day 7 July. Second time apply करा इन्होंने 15 जुलाई को एंड मेडिकल हुआ 19 जुलाई को, बीवीएल 26 अगस्त, ppr चार दिन के बाद 30 अगस्त को। प्रोफाइल देख सकते हो BBM graduate, work experience in finance field, applied for marketing post graduation certificate.
One of my friend get visa non S D S application on TOEFL hundred, apply करा था फिफ्टीन मई को, मेडिकल अपडेट हुआ फिफ्टीन जुलाई को, B V L thirty first अगस्त आज मॉर्निंग में, एंड पी पी आर भी थर्टी फर्स्ट अगस्त आज ही। तो यार दैट्स इट, ज़्यादा पी पी आर्स नहीं आई थी। क्यूबेक की जो भी पी पी आर्स आई थी दो चार मैंने आपको दिखा दी बीच में, जो दोनों तीनों थी मतलब कि वो अगस्त मंथ की थी, जुलाई की नहीं थी। तो होपफुली सितंबर अक्टूबर के रिज़ल्ट स्टार्ट हो जाएंगे थोड़े दिनों में। एंड प्लेलिस्ट ज़रूर चेक करना एक बार, उसमें आपको बहुत कुछ देखने को मिलेगा। आइल्स के रिलेटेड भी एक दो मॉड्यूल मैंने कवर किए हैं, and biometric, Canada student visa सब कुछ एक्सप्लेन किया है ब्रीफली, एक बार देखना ज़रूर टाइम निकाल के। Thanks for watching, good bye, take care.